Welcome to my student, बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे इस चैनल में। आपको हम Probability के कुछ बेसिक टिप्स बताएंगे, तो बने रहिएगा हमारे चैनल में अंत तक और देखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है। तो सबसे पहले इसमें बताएंगे Randam Variable क्या होता है। ये छोटी-छोटी डेफिनेशन आपके बहुत काम आएंगी। तो सबसे पहले है random experiment and experiment total outcome known, मतलब जितने भी आउटकम्स हों वो हमको अगर पता हो पहले से तो उसको रैंडम एक्सपेरिमेंट कहते हैं। जैसे हम किसी कॉइन को उछालेंगे तो हमें पता है हेड और टेल आना ही आना है, तो ये हमारा क्या कहलाएगा, रैंडम एक्सपेरिमेंट कहलाएगा। डाई को फेंकेंगे तो पता है कि छह में से कोई एक ना एक आना निश्चित है, तो ये क्या कहलाएगा, रैंडम एक्सपेरिमेंट कहलाएगा। इसके बाद में आता है Sample Space. Sample Space क्या होता है, a set of total possible outcomes in random experiment, मतलब total outcomes random experiment is known in sample space. That means collection of all collection of all event is called sample space. Sample space यही कहलाएगा। इवेंट क्या कहलाएगा, event is the subset of sample space. जो इवेंट होती है वो सबसेट होती है Sample Space की। इसके बाद में सबसे महत्वपूर्ण आपका ये है म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट। बार बार कंफ्यूज होते हैं बच्चे। ए और बी कोई दो मतलब इवेंट है और वो दोनों इवेंट क्या है, अलग-अलग हैं। वो दोनों इवेंट क्या है, अलग-अलग हैं, तो इसको क्या बोलते हैं, म्यूचुअली एक्सक्लूसिव इवेंट बोलते हैं, यानी दोनों इवेंट में कोई समानता नहीं है। ठीक है, mutually exclusive associated with random experiment having sample space then, तो दोनों एलिमेंट में कोई कॉमन नहीं है, अलग-अलग इवेंट है और उनका सम क्या कहलाएगा, A union B equal to P A. Theorem इसमें अगर कहीं अलग से कोई थ्योरम आती है, एडिशन थ्योरम ये कहलाता है, इसका म्यूचुअली एक्सक्लूसिव से कोई रिश्ता नाता नहीं है। तो probability A union B equal to क्या कहलाएगा, P A plus P B minus P A intersection B. अब बच्चों हम card के बारे में बताने जा रहे हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज है card. तो जो हमारे ताश होते हैं, जो ताश का पत्ता होता है, जैसा कि आप इसमें फिगर में देख रहे हो, बावन पत्ते होते हैं। इन बावन पत्तों में दो पार्ट में डिवाइड किया गया है बावन पत्तों को, रेड और ब्लैक, जिसमें जो है सोलह आपके क्या होंगे, सिक्सटीन आपके रेड होंगे, सॉरी छब्बीस रेड होंगे और छब्बीस ब्लैक होंगे। छब्बीस रेड और छब्बीस क्या होंगे, ब्लैक होंगे। फिर इसके बाद में इसमें जो है बच्चों थर्टीन जो है, थर्टीन हार्ट होगा, तेरह हार्ट होंगे, तेरह डायमंड होंगे, और तेरह क्लब होंगे और तेरह स्पैड होंगे। सबके तेरह तेरह होते हैं, तो तेरह और तेरह मिला के छब्बीस, छब्बीस रेड बन जाएगा, तेरह और तेरह मिला के छब्बीस, छब्बीस ब्लैक बन जाएगा। तो हार्ट वाले में आपके ये आएंगे एस, किंग, क्वीन, जैक, दुग्गी, तिग्गी, टेन तक जाएगा, ठीक है। तो ऐसे हार्ट में होंगे, ऐसे डायमंड में भी एस मिलेगा, किंग मिलेगा, क्वीन मिलेगा, जैक मिलेगा, और क्लब में भी ऐसे मिलेगा ace king queen jack, ace king queen jack, इन चारों में मिलेंगे। तो क्लब का बच्चों फिगर ये होता है, ये आपके सामने दिख रहा है। क्लब का फिगर ये होता है, स्पाइड का फिगर ये होता है जैसा कि ब्लैक वाला में दिख रहा है। डायमंड का फिगर बच्चों ये होता है जैसा कि इसमें फिगर में दिख रहा है। हार्ट का फिगर ये होता है। तो इस तरीके से चार टाइप के पत्ते होते हैं, तेरह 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 छब्बीस, ठीक है। और इस तरीके से आप इसमें देख, देख सकते हैं, इसमें केवल जोकर का फिगर बना हुआ है। तो आपके जो Face Card होते हैं बच्चों, ये क्वेश्चन में आता है कि Face Card का Probability क्या होगा, तो यहाँ पर ये तीन आपके Face Card होते हैं, हर यूनिट में तीन Face Card होंगे, तो कुल मिला के कितने Face Card हो जाएंगे, चार तीन बारह, बारह Face Card होते हैं। अब इस पे Probability के क्वेश्चन आप धुआंधार लगा सकते हो बच्चों। देखिए कैसे लगाएंगे Probability के क्वेश्चन। अब जितने भी ताश के क्वेश्चंस आएंगे उसको आप तुरंत चुटकियों में लगा सकते हो, अगर आपने इसको स-, अच्छे से समझ लिया। अगर आपसे कहा जाए कि बावन पत्तों में से Face Card आने की Probability बताओ, तो बच्चों Face Card तीन, तीन छः, तीन त्रिके नौ, तीन चौक बारह, तो बारह Face Card हो गए। और टोटल पत्ते कितने हैं, बावन पत्ते हैं, तो तेरह चौके बावन, वन बाई फोर, तो कुल मिला के Face Card आने की जो Probability हो जाएगी वन बाई फोर। अगर आपसे कहा जाए कि बावन पत्तों में से हार्ट के आने की Probability बताओ, तो हार्ट तेरह होता है, तो तेरह बटे बावन हो जाएगा, तेरह चौके बावन। इसी प्रकार से बच्चों डायमंड आने की Probability क्या होगी, तेरह बटे बावन, वन बाई फोर आ जाएगा। क्लब आने की Probability कितना होगा, तेरह बटे बावन, तो तेरह चौके बावन, वन बाई फोर आ जाएगा। इसी प्रकार से स्पाइड आने की Probability जो है वो कितना हो जाएगा, तेरह चौके बावन। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से अगर कहा जाए कि बावन पत्तों में से किंग को निकाला जा रहा है, किंग के निकालने की Probability क्या होगी, तो बच्चों आप देख रहे होंगे चार किंग होते हैं, तो चार बटे बावन हो जाएगा। अगर कहा जाएगा क्वीन निकालने की Probability क्या होती है, तो क्वीन कितने होते हैं, चार क्वीन होते हैं पूरे इसमें पत्तों में, तो चार बटे बावन हो जाएगा। इसी प्रकार से जैक आने की Probability कितना होगा, जैक कितने होते हैं, चार होते हैं, तो चार बटे बावन हो जाएगा। एस आने की Probability क्या होगी, तो इसमें चार एस होता है, तो एस चार होता है, तो चार बटे बावन हो जाएगा। तो इस तरीके से बच्चों हम ताश वाले क्वेश्चन को हम अच्छे से लगा सकते हैं, और कोई भी क्वेश्चन आप फंसना नहीं चाहिए, आप ताश को पहचान चुके हो, ठीक है। इसमें क्या-क्या चीज है ये मैंने आपको डिटेल में बताया है।
तो कैसा लगा वीडियो आपको मेरा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। कोई सजेशन होगा तो ज़रूर बताइएगा कि और इसको इम्प्रूवमेंट कैसे किया जाए। वीडियो को हमारे शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा। Thank you very much.